Hello everyone, welcome to your own channel English Lovers. मेरा नाम है सत्येंद्र सिंह और मैं आप सबका आज की इस पहली क्लास में, बेसिक क्लास में, बिल्कुल day 1 की क्लास में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। और मैं पूरी उम्मीद से कह सकता हूं कि आज की ये क्लास जब आप पूरी देख लेंगे तो आपको खुद को लगने लगेगा कि English बोलना इतना मुश्किल था भी नहीं। तो गुड इवनिंग, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से। Good evening, good evening Sangeeta, Mickey Kumari, Rutuja, आ, अभी ऋतुजा ने शायद इंस्टाग्राम पे मुझसे पूछा था, कोमल राजपूत, नैन्सी, सुमैया खान, शुभांगी, आ, बड़े पुराने स्टूडेंट्स हैं, आ, तो जैसे ही क्लास अनाउंस होती है सभी जुड़ जाते हैं, तो कईयों के तो नाम भी याद हो रखे हैं मुझे, ठीक है। आ, एक है गल्फ इंफॉर्मेशन, एक राजीव सेन है, एक विकास है, एक उमेश पटेल हैं, बहुत से लोग हैं, प्रदीप, दीपिका, हाँ ये भी बड़े रेगुलर स्टूडेंट हैं। तो जो रेगुलर स्टूडेंट्स होते हैं ना, उनके साथ पढ़ के मज़ा भी बड़ा आता है। तो जल्दी से लाइक कर दीजिए जो भी आ चुके हैं एक बार, ठीक है, और ताकि हम शुरू कर सके आज की ज़बरदस्त क्लास। अच्छा हाँ मैं भी, हाँ हाँ ठीक है भाई समीर, समझ गए। तो इतने नाम है, अगर किसी का ना लूँ तो भैया बुरा मत मानना, छोड़ के मत चले जाना मुझे, ठीक है। आपके बिना मैं बिल्कुल अधूरा हूँ, अकेला पड़ जाऊंगा यार, अकेले मत छोड़ना बस, ठीक है। तो गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, वड़क्कम, केम छो। और जो भी हरियाणा ते मन देखने लग रहे हैं, क्योंकि मैं हरियाणा ते हूँ ना, मैं ब्याणी हरियाणा ते हूँ भाई, और तुम सब ने मेरी राम राम, ठीक है। अरे तारा बड्डा भाई हूँ, बढ़िया प्यार दो, लाइक करो, शेयर करो और सब ने समझा दो अगर भाई हमारा बड्डा भाई एक नंबर अंग्रेजी सिखाओ है और हम तो उससे तो सिखाएंगे। चलिए शुरू करते हैं हम आज। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, जल्दी से जुड़ जाइए बस। बात करके अच्छा लगा जूम क्लास पे, अरे वाह बहुत अच्छे। ये यूएई में काम करते हैं, आज जूम क्लास पे हमारी मीटिंग हुई, एप्लीकेशन पे है ये, तो बड़ा अच्छा लगा। Thank you, thank you everyone. Rajasthan से, असम से, उत्तर प्रदेश, कहाँ कहाँ से, नेपाल से, अरे विदेशी लोग भी जुड़ गए, बड़ा अच्छा लग रहा है। आसाम से, वाह भाई Gaurav, thank you Gaurav. English पढ़ना कैसे सीखें उस पे भी वीडियो बना रखी है, ठीक है। वणक्कम वड़क्कम तमिलनाडु से, बड़ा अच्छा लग रहा है, महाराष्ट्र से। तो देखिए जहां जहां से लोग जुड़ते हैं, पूरा देश विदेश, तो एक वो कहते हैं ना वसुधैव कुटुंबकम, तो मुझे वो फीलिंग आने लग जाती है। मुझे लगता है इस लेंस के पीछे पूरी दुनिया फैली हुई है, इस छोटे से दो इंच के लेंस के पीछे। तो कितनी टेक्नोलॉजी ने आजकल वो कर लिया है। चलिए बहुत बढ़िया। तो यूपी, झारखंड, बिहार, भोपाल, दिल्ली, बहुत अच्छा लग रहा है, मुंबई, वाह भाई वाह, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, लखनऊ, देहरादून। बच क्या गया, कुछ बच गया क्या?
बच गया, बंगाल भी आ गया, लद्दाख, अरे वाह, लद्दाख से भी, हरियाणा से भी, चलिए पंजाब से भी, अरे वाह, शायद कुछ नहीं बचा, राजस्थान, एमपी, गुजरात सब आ गए, बिहार बिहार, लद्दाख। अरे भैया जो भी बिहार से हो या यूपी से, एमपी से, उत्तराखंड से, आप सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत ये जो होती है ना पीहू, और जितने भी हमारे नॉर्थ इंडिया के आप सबको हैप्पी लोहड़ी, जो थोड़े साउथ के हैं उनको हैप्पी पोंगल। तो ये एक त्योहार है, हम सभी के लिए अलग अलग नामों से जाना चाहता है। तो आप सभी को आज के इस त्योहार की हार्दिक शुभकामनाएं, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। दोस्तों अंग्रेजी बोलने की पहली class, first day first show. इसको मैं फर्स्ट डे फर्स्ट शो क्यों कह रहा हूं, इसको समझिएगा। ये मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि आज से ही आप लोग सेंटेंसेस बनाना सीखेंगे सीधा। टाटाडान। तो देखिए दोस्तों, आज की इस क्लास में जो होने वाला है वो ये होने वाला है, बिल्कुल Basic से आप लोगों को मैं ये बताऊंगा कि कैसे आप लोग English को सेंटेंसेस बनाना आप सीख सकते हैं, ठीक है। सेंटेंस आप कैसे बना सकते हैं, ये बड़ी दिलचस्प बात होगी कि आज से ही आप सेंटेंसेस बनाना सीख जाएंगे। English स्पोकन बैच कब आ रहा है भैया? मेरी एप्लीकेशन पे जाइए, वहां तो बहुत टाइम से है, है ना। आप लोगों को शायद थोड़ा सा लेट हो गया होगा, लेकिन अब भी आ जाइए, मैं बताऊंगा इस वीडियो के एंड में, तब तक जुड़े रहिएगा। तो आज हम क्या करेंगे, most useful daily use words, रोज बोले जाने वाले डेली वर्ड्स। तो आज पहली क्लास में आपको क्या सीखना है, आप सीखेंगे सेंटेंस बनाना, किसी को अपने बारे में बताना कि आप क्या हो। हर कोई क्या पूछता है, हाँ भाई कौन हो आप, है ना। तो आपको बताना पड़ता है अपने बारे में। उसके लिए हम क्या करेंगे, हम ये चीज सीखेंगे। सबसे पहले देखिए, मैं मैं इस दुनिया में कोई भी भाषा हो, कोई भी भाषा, आप हमेशा खुद को सबसे ऊपर रखिएगा। ये जो आप है ना, इसको सबसे ऊपर रखिएगा, मैं, ठीक है। सबसे पहले खुद के बारे में पता होना चाहिए। मैं की English होती है आई, और उसके साथ आपको अगर बताना पड़े, आज हम बात कर रहे हैं प्रेजेंट में, क्योंकि हम प्रेजेंट में जीते हैं, वर्तमान काल में आपसे कोई भी पूछता है कि आप क्या हो, तो आप आज के बाद उसको सेंटेंस से जवाब देना सीख जाएंगे। हूं, तो हूं का मतलब होता है एम, और ये जो कॉम्बिनेशन है इसको बोला जाता है मैं ये हूं, मैं ये हूं। अब ये में क्या आएगा, वो English में कैसे लिखेंगे, I am dash.
I am dash. सबसे पहला वाक्य आज का हम शुरू करते हैं, उसके बाद दूसरा वाक्य आप करेंगे, ठीक है? क्या ये न्यू सीरीज है? बिल्कुल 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 भैया बिल्कुल, आप देख सकते हैं Class 1. देखो, मैंने बहुत से spoken English के कोर्सेज किए हैं, हर कोर्स को मैंने थोड़ा सा अलग तरीके से समझाने की कोशिश की है ताकि इस पूरी दुनिया में जो भी हिंदी से उर्दू से English सीखना चाहता हो ना, उसको ये ना लगे कि यार मुझे ये तरीका समझ नहीं आया। तो मैं बहुत तरीके देने वाला हूं आने वाले टाइम में भी। तो देखिए, आप अगर वकील हैं, आप किसी को बताना चाहते हो कि भाई मैं वकील हूं, तो आप कैसे बताओगे मैं वकील हूं? तो आपको सिर्फ एक कॉम्बिनेशन याद रखना है, I am, I am, क्योंकि मैं ये हूं, ये आप English में बताओगे। आप कहोगे I am a lawyer, I am a lawyer, कि मैं एक वकील हूं भाई। अब आपको कहना हो, मैं आपसे पूछूं who are you, तो आप कहोगे मैं एक विद्यार्थी हूं, I am a student, I am a student. याद रहेगा, आपको कहना है I am a student. Next, ये अब आप बनाइए, मैं व्यवसायी हूं। व्यवसायी, व्यव-, व्यवसाय की English क्या होती है? बिजनेस। तो आप क्या हैं? आप बिजनेसमैन हैं। जल्दी से इसको English में ट्रांसलेट कीजिए। ट्रांसलेशन हम करेंगे साथ-साथ ताकि आपकी प्रैक्टिस भी साथ-साथ होती रहे, कोई होमवर्क का झंझट ही ना बचे। बताइए जल्दी से, मैं व्यवसायी हूं, इसकी English क्या बनेगी दोस्तों? जल्दी बताओ, लिखो। बहुत बढ़िया, शाबाश, बहुत बढ़िया। सुपर 30 बैच का एक्सपीरियंस बड़ा अच्छा था मोनू भाई, thank you, thank you. देखो आप सब इतना प्यार करते हो, उसी वजह से आज आपके जो सत्येंद्र सर हैं उनको दो तीन लोग जानते हैं, है ना? तो आप सबके प्यार की बदौलत ये चीज हुई है। चलिए, तो मैं व्यवसायी हूं, I am a business man, कि मैं एक व्यवसायी हूं, मैं धंधा करता हूं भैया, मैं खरीदता हूं, बेचता हूं, मैं बिजनेस करता हूं। तो इसके लिए आप बताएंगे I am a businessman. अब आपको कोई सिचुएशन बतानी पड़े, जैसे आप कई बार कहते हो यार मैं दुखी हूं, यार मैं खुश हूं, यार मैं उदास हूं, यार मैं परेशान हूं, ठीक है। तो ऐसी आपको जब अपनी, अ, मा-, मेंटल सिचुएशन किसी को बतानी पड़े, अपनी सिचुएशन समझाने के लिए आप भी इसी स्ट्रक्चर का यूज करेंगे। जैसे मैं खुश हूं, I am, ये सेम रहेगा दोस्तों। फिर उसके बाद I am happy, कि मैं खुश हूं, ठीक है, सिंपल है ना। मैं संतुष्ट हूं, I am satisfied, तो I am याद रहेगा, तो बाकी की चीजें अपने आप लगने लग जाएंगी, ठीक है। चलिए, मैं उदास हूं, बताइए आप सब क्या लिखोगे इसकी English. मैं उदास हूं, क्या English आएगी इसकी, जल्दी से लिख के बताइए।
देखिए I am a merchant, मैं व्यापारी हूं, यह भी बिल्कुल सही है। अगर आप इधर का सामान बेचते हैं, वहां से लेकर आते हैं, तो आप क्या बनते हैं? मर्चेंट, यानी कि व्यापारी। मर्चेंट नेवी का नाम सुना होगा ना, वहीं से ये पड़ा है मर्चेंट। चलिए बताइए, वेरी गुड। देखो आप सबको आ गई English, कौन कहता है English नहीं आती यार, आप सब इतनी अच्छी English तो बोल रहे हो, और कितनी बोलोगे? अब अंग्रेज थोड़ी ना बन जाएंगे हम सभी, लेकिन शुरुआत करो, आपको English आती है। तो मैं उदास हूं, I am sad, I am sad. और इसी के साथ हमें पता चल गया कि एक कॉम्बिनेशन है English में जिसमें आप बता सकते हो मैं हूं, I am, मैं एक विद्यार्थी हूं, I am a student, मैं एक शिक्षक हूं, I am a teacher, मैं एक चिकित्सक हूं, I am a doctor, मैं एक डांसर हूं, I am a dancer, ठीक है, मैं एक वेटर हूं, I am a waiter. तो आप कुछ भी कहना चाहते हो आप इससे बता सकते हो। मैं एक कर्मचारी हूं, I am an employ, I am an employ. Next, अब हमारा आता है दूसरा कॉम्बिनेशन। अब दोस्तों देखिए, वह, वह यानी कि लड़का है तो हम लगाएंगे ही, और लड़की है अगर फीमेल है, लड़की है तो हम लगाएंगे शी, ठीक है। और है का मतलब होता है English में इज। वह क्या है, वह ये है, वह ये है, English में क्या बनेगा? He is. ये कॉम्बिनेशन याद कर लो बस, और इसके आगे की जो भी उसकी व्यवसाय है, जो भी उसका ऑक्यूपेशन है, वो आप लिख सकते हो। समझ आ रहा है? वह एक गायक है, ही is a singer. समझ आया? तो है की English हो गई इज। अब स्ट्रक्चर क्या बनेगा? वह गायक है, गायक यानी कि जो संगीत को गाता है, ठीक है ना, गाना गाने वाला, गीत गाने वाला, तो he is, ये कॉम्बिनेशन सेम रहेगा। और वो क्या है? वो एक ही है ना इंसान, तो वो अगर गायक है तो उसके आगे लग जाएगा a, he is a singer, he is a singer. अब आप बताएंगे वह खिलाड़ी है, वह खिलाड़ी है, जल्दी से लिखो और फिर ये बोलो अपने आप को कि मुझे English आ रही है, मुझे English आ रही है, मैं सीख रहा हूं बिल्कुल Basic से, ठीक है। जल्दी बताओ कॉम्बिनेशन। <coughs> बहुत बढ़िया, शाबाश, वेरी गुड। He is, देखिए ये कॉम्बिनेशन सेम क्यों रहा? क्योंकि वह का मतलब है ही और इस है का मतलब है इज। तो he is a, वो क्या है भाई? वो खिलाड़ी है, खिलाड़ी यानी कि प्लेयर, खिलाड़ी यानी कि प्लेयर, है ना। और आप सब चालाक हैं, यू आर क्लेवर, ये भी मैं करूंगा आगे। वह अमीर है। अब आपको किसी का कोई स्टेटस बताना हो कि वो है क्या, वो बिजनेसमैन है, वो खिलाड़ी है, वो गायक है, वो डॉक्टर है, वो लॉयर है, वो बिजनेसमैन है, वो क्या है, तो आप कहते हैं वह अमीर है। अमीर यानी कि रिच। तो ये कॉम्बिनेशन सेम रहेगा, ही इज रिच। और अब आप कह रहे हैं अमीर नहीं है वो, वह गरीब है। आपने कहा वह गरीब है, तो बताइए इसकी ट्रांसलेशन क्या होगी जल्दी से। सिंपल से सिंपल ट्रांसलेशन कर रहे हैं, इससे सिंपल, इससे बेसिक आपको कहीं नहीं मिलेगा मेरे दोस्तों, ठीक है। और इसी बात पे जो भी अभी आ चुके हैं लाइक कर दीजिए जल्दी से, जिससे मुझे और मोटिवेशन मिले और हम लास्ट में बहुत सारे एग्जाम्पल्स करें, ठीक है। तो लाइक और शेयर दनादन चलते रहने चाहिए। बहुत बढ़िया। हाँ हाँ नेहा हरियाणवी, आपको भी लोहड़ी की बधाइयां भैया। वह गरीब है, ये कॉम्बिनेशन सेम रहेगा, he is poor, he is poor, poor यानी कि गरीब। और अब मैं आपसे पूछता हूं एक चीज और प्यार से, वेरी पुअर को हम English में क्या बोलेंगे, जल्दी बताइए भैया। साथ साथ यही तो मजा है लाइव क्लास का। वेरी पुअर को आज मैं आप लोगों को एक नया वर्ड और सिखाऊंगा जिससे आपकी वोकैबुलरी बहुत इंप्रूव हो जाएगी। जल्दी बताओ, जिस जिसको पता है जल्दी से बता दें, जिसको नहीं पता वो लाइक करें इस वीडियो को ताकि मैं जल्दी से इसका जवाब यहां पे दूं। देखो दोस्तों ये नाइंसाफी है, जितने लोग क्लास में हैं वो सब जल्दी से एक बार लाइक कर दें, तब मजा आ जाएगा क्लास का, है ना। जल्दी से लाइक कर दो। बताओ वेरी पुअर को English में क्या कहेंगे? बहुत गरीब, ज्यादा गरीब। <laughs> अरे नहीं नहीं, देखो आज यहां जो अगर आप ये चीज सीखोगे ये आप कभी नहीं भूलोगे। ये आप क्यों नहीं भूलोगे? क्योंकि मैंने आपसे सवाल पूछा और आपको नहीं आया। अब नहीं आया वो चीज सीखने में बहुत ज्यादा मजा भी आता है और वो देर तक हमें याद भी रहता है, ठीक है। शाबाश, कह रहे हैं सारे बहुत गरीब। अरे नहीं मेरे भाइयों, डेस्टिट्यूट, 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 डेस्टिट्यूट का मतलब होता है जो इंसान बहुत गरीब होता है, ठीक है, उसको हम कहते हैं वेरी पुअर यानी कि बहुत गरीब। चलिए नेक्स्ट, अब हम करते हैं नेक्स्ट कॉम्बिनेशन यू वाला। भैया यू वाला कॉम्बिनेशन बड़ा अच्छा है, जबरदस्त, क्योंकि दूसरे को बताना हो कि भैया वो तो गवैया है, वो तो पागल है, वो ऐसा है, वो वैसा है, हम यही तो करते रहते हैं सारा दिन। तो ये कॉम्बिनेशन सीखिए आप। मैंने यहां पे बड़ी इज्जत रखी है भाई, मैंने यू को तुम या तू नहीं बोला, लेकिन अगर आप हिंदी में किसी को तू बोलते हो, किसी को तुम बोलते हो, उसका भी मतलब क्या होता है English में? यू मतलब होता है इन तीनों का ही।
तो इसीलिए कहते हैं अगर आप English बोलते हैं तो आपकी थोड़ी बहुत इज्जत बढ़ जाती है। वो क्यों? क्योंकि आप हिंदी में अपनी भाषा में बोलोगे तो तू तड़ाक बात होगी, दोस्त होगा तो हाँ भाई तू क्या कर रहा था कल, ठीक है, English में क्या कहोगे, what were you doing yesterday, तो दोस्त को बुरा भी नहीं लगेगा, दोस्त क्या उसके आसपास कोई जानकार खड़ा उसको ही बुरा नहीं लगेगा। तो आप, आपकी English हो गई यू हो, हो यानी कि आप कहना चाहते हो आप ये हो, ठीक है, और इसकी English होती है आर कि कुछ है। तो कॉम्बिनेशन क्या बता, आप ये हो। अब आपको कुछ भी कहना हो कि आप डैश हो, आप बीप हो, ये आपके ऊपर है, आप क्या बोलना चाहते हो, ठीक है। तो कॉम्बिनेशन क्या बना, यू आर डैश, कि भैया तुम ये हो, यू आर दिस। अब स्ट्रक्चर देखिए क्या बनता है, आप झूठे हो, आप चालाक हो, आप मक्कार हो, आप सच्चे हो, आप प्यारे हो, आप दिलकश हो, तो आप कुछ भी कह सकते हैं, तारीफ या बुराई। आप झूठे हो, जैसे ये कॉम्बिनेशन साथ चलेगा, यू आर, और फिर क्या बच गया, झूठे हो, यानी कि you are a liar. Liar होता है झूठ बोलने वाला, हम झूठ नहीं बोलेंगे तो हमें कोई लायर क्यों बोलेगा। आप मिस्त्री हो, ये आप बनाओगे, तभी तो मैं कह रहा हूं इसके साथ हम अपनी वर्ड पावर भी इंप्रूव करेंगे, ठीक है, हम कॉम्बिनेशन भी इंप्रूव करेंगे। बताओ क्या बनेगा, मिस्त्री को English में क्या बोलते हैं, जल्दी बताओ। यहां पर जितने भी लोग हैं वो बताएंगे मिस्त्री की English क्या होती है। ओके गोजी फनट्यूब सर, कल से हमारे आसाम में माघ बिहू है, तो आपको माघ बिहू की बहुत बहुत शुभकामनाएं, ठीक है। मिस्त्री की English नहीं पता, मैं चाहता हूं, मैं चाहता हूं आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है, चाहता हूं मैं, ठीक है। और कईयों ने सही जवाब दिया है, जो मेरे पुराने स्टूडेंट हैं जिनका शुरुआत में मैंने नाम लिया, उन सब ने इसका जवाब बिल्कुल सही दिया है। और इसका जवाब है दोस्तों you are, you are combination same रहेगा, यू क्योंकि आप, आपकी English यू, हो की English आर, और मिस्त्री की English क्या हो गई, मेसन। कैसे बोलेंगे, मेसन। दोस्तों जो भी कंस्ट्रक्शन का ये काम करते हैं, ईंटें लगाते हैं, इनको बोला जाता है मिस्त्री। और जो आप मैकेनिक बोल रहे हैं वो एक टूल्स के साथ काम करेगा, जो कि गाड़ी पे, किसी इंजन पे, उसको आप मैकेनिक बोलेंगे, जो मैकेनिकल इंजन्स पे काम करेगा। लेकिन घर जब बनाते हैं ना, ईंटों पे ईंटें रख के, ऐसे धागा लगा के, ठीक है, ये चिनाई करके, लिपाई पुताई करके, उन्हें हम बोलते हैं मेसन।
क्या बोलेंगे? मेसन। तो याद रखो, आपको एक नया वर्ड मिल गया है आज सीखने के लिए कि यू आर अ मेसन। आप क्या हैं? मिस्त्री हैं, है ना? कितने कॉमन वर्ड्स हैं, लेकिन कई बार हम चूक जाते हैं छोटी छोटी चीजों में। तो मैं आपको वीडियोस के साथ साथ ये छोटी छोटी चीजें बताता रहूंगा, ठीक है। अब आप बुद्धिमान हैं, आप बुद्धिमान हैं या आप बुद्धिमान हो, मोस्टली यही होता है। बुद्धिमान की English होती है इंटेलिजेंट। ये कॉम्बिनेशन हमारा यू आर, आप हो, क्या हो? बुद्धिमान भाई, इंटेलिजेंट। और आप क्या कहना चाहते हैं? आप खूबसूरत हो, आप खूबसूरत हो। तो खूबसूरत की English सबको पता होगी, जल्दी से बता दो, मजा आ जाएगा। बताइए बताइए। Thank you Seema creativity. I would like to be a bit creative while explaining things to my students, so let's see how it goes. Thank you, thank you Govind, बहुत बढ़िया। क्रेजी लाइफ, अमृत बैठा, पूजा कुमारी, प्रीति सुयाल, ये सारे फिजा खान, सारे पुराने स्टूडेंट्स हैं, सब सही बताएंगे। आपको भी हैप्पी लोहड़ी भैया, हैप्पी लोहड़ी। चलिए, तो आप खूबसूरत हो, you are, you are beautiful, beautiful. और एक बात मुझे यहां पर आप सब दोबारा बताएंगे, जैसा कि मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि वेरी ब्यूटीफुल को English में क्या बोलेंगे? वेरी ब्यूटीफुल, जल्दी से बताओ भाई, देर नहीं लगानी, जिसको पता है वो बता देगा जल्दी से। बहुत अच्छा प्यारा सा शब्द बताने वाला हूं मैं आपको। आज के बाद किसी को ये नहीं कहोगे आप बहुत खूबसूरत हो, आप ये वर्ड कहोगे English में जो मैं अभी बताने वाला हूं। जल्दी बताइए अगर किसी को पता है तो। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। देखिए जितने भी मेरे पुराने स्टूडेंट हैं सब सही बताएंगे, क्योंकि वीडियोस के बीच-बीच में मैं यही आ, यूजफुल टिप्स जो होती है ना बीच-बीच में, जो डेली लाइफ में काम आती हैं, मैं देता रहता हूं ऐसे ही। तो आप अगर पहली बार जुड़े हैं तो भाई जुड़े रहिए ना, दिल का रिश्ता बना है, इसको टूटने मत दीजिएगा, ठीक है। चलिए, और एक बार आ ही गए हो तो लाइक करके हमारी दोस्ती पे मोहर भी लगा दो, है ना। वेरी ब्यूटीफुल होता है दोस्तों गॉर्जियस। आप क्या कहते हो इसको? यू आर गॉर्जियस। तो अगला बंदा समझ जाएगा कि यार ब्यूटीफुल कहा है तो ठीक ठीक लग रही होंगी, लेकिन अगर आपने किसी को कह दिया ना यू आर गॉर्जियस या you are looking gorgeous today, भैया मैं कह रहा हूं उस बंदे के दिमाग में आ जाएगा कि इसे आज आप सबसे बेहद खूबसूरत लग रही हैं, वेरी ब्यूटीफुल यानी कि गॉर्जियस। क्लियर है सबको? चलिए अब यहां पे एक बात और पूछता हूं मैं आपसे, आज मजा आ ही रहा है ना इतना। वेरी क्यूट, वेरी क्यूट को English में क्या बोलेंगे? वेरी क्यूट, छोटा बच्चा होता है ना तो आप कहते हो वाओ सो क्यूट। तो बजाय कि आप किसी को कहें बेटा यू आर वेरी क्यूट, या आप कहें यू आर सो क्यूट, आपको मैं एक वर्ड देने वाला हूं यहां पर, किसी को पता है तो जल्दी बताओ, किसी को पता है तो जल्दी बताओ, जल्दी से बताइए। वेरी गुड, चलिए वेरी क्यूट होता है दोस्तों अडोरेबल, अडोरेबल, ठीक है, अडोरेबल, वेरी क्यूट यानी कि अडोरेबल। तो आप सभी क्या हैं? यू ऑल आर अडोरेबल, ठीक है। चलिए वेरी गुड। अब नेक्स्ट स्ट्रक्चर है हमारा ये वाला। अब दोस्तों हम, मतलब मैं अकेले की बात करूंगा तो आई का इस्तेमाल होगा, एक से ज्यादा अगर मेरे साथ कोई एक और टीचर खड़ा है तो ये सब्जेक्ट क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा हम यानी कि वी, हम यानी कि वी, ठीक है। और इसके साथ प्रेजेंट में हम बताने के लिए कि हम क्या हैं, हैं के लिए हम English में लगाते हैं आर। तो हो या हैं दोनों का मतलब ही क्या है? आर, याद रखिएगा ये चीज, ठीक है। तो वी आर यानी कि हम ये हैं, हम ये हैं, वी आर, ये कॉम्बिनेशन याद रखिएगा। और जो भी आप हो बताना चाहते हो आप ये कह सकते हो। जैसे आप कहते हो कि हम साझेदार हैं, हम क्या हैं? साझेदार हैं, यानी कि we are partners, we are partners. Clear है? स्ट्रक्चर देखिए, बड़ा प्यारा स्ट्रक्चर है, सबसे आसान। हम भूखे हैं, भाई भूख लग रही है, ठीक है, हम भूखे हैं, भूखे यानी कि हंग्री, और हम की English वी, हैं की English आर, भूखे की English हंग्री बन गया we are hungry, we are hungry. आप क्या बताने वाले हैं? हम प्यासे हैं। बताइए इसकी English क्या होती है? हम प्यासे हैं, जल्दी से बताइए, मजा आना चाहिए, मजा आना चाहिए भाई, जल्दी से, जबरदस्त, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हजार के आसपास लोग जुड़ गए हैं, आप सबका बेहद बेहद शुक्रिया। और हम बताने वाले हैं इसकी ट्रांसलेशन क्या होगी, आप सबने बता दिया, बहुत बढ़िया। पुराने स्टूडेंट तो दो सेकंड नहीं लगाते। हम प्यासे हैं, हम की English वी, है की English क्या होगी? आर, है की English आर। ये कॉम्बिनेशन याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। वी आर, और प्यासे की English क्या होती है? थर्स्टी।
थर्स्टी। आपने थर्स्टी क्रो की कहानी पढ़ी होगी ना बचपन में स्कूल में, कहानियों की किताबों में सबसे पहले वही आती थी, अ थर्स्टी क्रो, एक प्यासा कौआ। तो हम प्यासे हैं, वी आर थर्स्टी। अब आपको बताना हो कि आप कहां पे हो, आप जहां भी हो आपको अपनी सिचुएशन बतानी पड़ती है। यार मैं तो बाजार में हूं, अरे यार मैं तो घर पे हूं, अरे मैं तो ऑफिस में हूं, अरे मैं तो गली के नुक्कड़ पे हूं। तो आपको बताना पड़ता है हम कहां हैं। उसके लिए क्या यूज करेंगे, यही कॉम्बिनेशन। जैसे हम बाजार में, कहा हम बाजार में हैं, तो हम की English वी, हैं की English आर, और बाजार की English मार्केट, द मार्केट, और में, में की English इन। तो we are in the market, हम बाजार में हैं, we are in the market. अब आप बताएंगे हम घर पर हैं, हम घर पर हैं, बताते हो ना कई बार हिंदी में, अब English में सीख लो कि हम घर पर हैं। जल्दी बताओ क्या बनेगा, जल्दी से बताइए क्या बनेगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, जबरदस्त, बड़ा जोश देखने को मिल रहा है आज। गोविंद मिश्रा जी भी जुड़े हुए हैं, ये जितने भी, अ, मेंबर्स हैं अलग से हाईलाइट होते हैं तो दिखते हैं ये बढ़िया से। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। वी आर, देखो हम हैं, वी आर कहां है भाई, घर पर, यानी कि we are at home, we are at home. Clear है, मजा आ रहा है, वेरी गुड, मजे लेते जाइए। चलिए अब देखते हैं अगला स्ट्रक्चर क्या कहता है। अगला स्ट्रक्चर हमारा आ गया दे का, यानी एक से ज्यादा लोग हों उन्हें हम कहते हैं वे या वे लोग। क्या कहते हैं, वे या वे लोग। तो वे के लिए या वे लोग के लिए हम इस्तेमाल करते हैं दे। वे, वे, इसको English में हम क्या कहेंगे, दे। ठीक है, वे लोग एक से ज्यादा हों तो हम इस्तेमाल करेंगे दे। और हैं, देखो ये नहीं बदलेगा। अगर मैंने आपको पहले भी हैं का मतलब क्या बताया था, आर, आर, तो हैं का मतलब क्या रहेगा, आर। तो वे क्या हैं, वे डैश हैं। ये कॉम्बिनेशन के लिए English क्या बनेगी, English का कॉम्बिनेशन बनेगा दे आर डैश। तो ये वाला जो डैश है ये उठ के यहां आ जाएगा। ठीक है, आप यहां पे कहोगे वे क्या हैं भाई, वे खिलाड़ी हैं, तो ये खिलाड़ी है, ये यहां पे आ जाएगा they are players, they are players. अब स्ट्रक्चर देखेंगे, वे गुस्सा हैं। ठीक है, हो सकता है आपने कुछ किया हो और वो गुस्सा हो गए हो, तो वे गुस्सा हैं, दे, वे की English दे, है की English आर, तो दे आर, वो क्या है भाई? गुस्सा। गुस्से की English एंग्री, गुस्से की English एंग्री। और क्या आपको पता है बहुत गुस्से में कोई होता है उसकी English क्या होती है? जल्दी से बताइए। वेरी एंग्री को English में क्या बोलेंगे बताइए। वेरी एंग्री, वेरी एंग्री, इसको English में क्या बोलेंगे? जल्दी जल्दी बताओ भाई, मजा आएगा, बहुत मजा आएगा। बताओ बताओ। वेरी एंग्री, इतना मुश्किल नहीं है English. होता पता है क्या, हम मजाक मजाक में बात बात तो में अगर English को बोलना सीख जाएंगे ना तो ये चीजें हमेशा याद रहती हैं। यार वो गुस्से में है, ही इज एंग्री, मजा आ गया, ठीक है, पता चल गया। लेकिन वो बहुत गुस्से में है यार, इसको English में क्या बोलेंगे? वेरी वेरी, हर चीज में वेरी वेरी अच्छा नहीं लगता, तो जल्दी बताओ क्या बोलेंगे। अफजल बेग, मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूं। अरे अरे शुक्रिया शुक्रिया भाई, फैन मत बनो, दोस्त बनो, ठीक है। आ, मेरे बड़े प्यारे दोस्त बनो आप सब, बड़ा अच्छा लगता है। नहीं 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 नहीं, बहुत गुस्सा, बहुत गुस्सा। चलिए, वेरी एंग्री होता है दोस्तों फ्यूरियस। फ्यूरियस क्या होता है? फ्यूरियस। याद रखिए इसको, आज के बाद कभी मत भूलिएगा। दे आर फ्यूरियस, वे बहुत गुस्सा हैं। अब आप क्या बनाओगे? वे बेकसूर हैं, वे बेकसूर हैं। बेकसूर की English क्या होती है पता है ना सबको? मैं आपकी वर्ड मीनिंग की भी प्रैक्टिस करवा रहा हूं साथ साथ, स्ट्रक्चर के साथ साथ आप लोगों की वोकैबुलरी भी इंप्रूव हो रही है। आप देखो आपने कितने नए वर्ड सीखे हैं, कितने अच्छे अच्छे सेंटेंस आप बना सकते हैं। जल्दी बताइए, वे बेकसूर हैं, क्या बनेगा इसका English में? जल्दी बताओ। बहुत बढ़िया, क्रेजी लाइफ, अरे वाह, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। देखो जिसने भी सही लिखा है इसका जवाब वो एक बात को समझ जाएगा कि आपकी English वीक नहीं है मेरे दोस्त, ठीक है, आपका कॉन्फिडेंस वीक है, ये बात समझ जाइएगा आज, ठीक है। वे बेकसूर हैं, दे, वे की English दे, हैं की English आर, दे आर, और वो क्या है? बेकसूर। बेकसूर की English क्या होती है दोस्तों? ये होती है। और आप इसको बोलते कैसे हैं ये भी मैं बताने वाला हूं, क्योंकि प्रोनाउंसिएशन जो है वो शुरुआत से ही बिल्कुल सही कीजिएगा। इसको आप बोलते हो इनोसेंट। क्या बोलते हो? इनोसेंट। लेकिन ये होता क्या है? ये होता है इनोसेंट, इनोसेंट, ठीक है। ये ओ है ना, ओ, ये साइलेंट है, ये क्या है मेरे दोस्तों? ये साइलेंट है, आप इसको बोलेंगे इनोसेंट। दोबारा बोलिए मेरे साथ, आवाज नहीं आई भाई, आवाज नहीं आई, दोबारा बोल के देखो एक बार। वे बेकसूर हैं, दे आर इनोसेंट। ओ मत बोलना आज के बाद, गलत होता है, ठीक है, गलत होता है। चलिए, वे ऑफिस में हैं। अगर आपको जगह के अकॉर्डिंग बताना पड़े कि कोई किस जगह पर है अभी, तो आप भी इसी कॉम्बिनेशन का यूज करेंगे। वे यानी कि दे, हैं यानी कि आर, और वो कहां हैं? ऑफिस में, इन ऑफिस। और वो स्कूल में है, दे आर इन स्कूल। वो प्ले खेल के मैदान में है, तो आप बताओगे इसका क्या बनेगा? वे खेल के मैदान में हैं। बताओ जल्दी से क्या बनेगा? खेल के मैदान को क्या बोलते हैं पता होगा ना? बगीचे की English क्या होती है? गार्डन। और खेल के मैदान की, थोड़ा सा दिमाग पे जोर डालो और बनाओ, बनाओ बनाओ मेरे दोस्तों। बहुत बढ़िया। डिफेंस एस्पिरेंट सबसे पहले अफगा खनूम शेरवानी, भैया ये आपस में क्या बात कर रहे हो, क्या हुआ? फिजा खान भाई मेरे से मुखातिब हो जाओ, ठीक है, इधर उधर की बातें मत करो, नहीं तो मैं वही पुराना काम करता हूं, मैं उठाता हूं और उस बंदे को हमेशा के लिए मेरे चैनल से बाहर कर देता हूं, ठीक है, ऐसी वैसी इधर की बातें मत करो। खेल का मैदान होता है दोस्तों क्या, देखते हैं। वे यानी कि दे, दे हैं यानी कि आर, और कहां हैं? इन खेल का मैदान यानी कि प्लेग्राउंड, प्ले ग्राउंड, ठीक है, खेल का मैदान यानी कि प्ले ग्राउंड। क्लियर है दोस्तों? अब आ जाते हैं नेक्स्ट कॉम्बिनेशन पे, जो कि है ये। ये थोड़ा मजेदार है, ये थोड़ा मजेदार है, यहां पे मुझे सबकी अटेंशन चाहिए। मैं दो तीन चीजें इसमें खास बताने वाला हूं, बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं बेसिक लोगों के लिए, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले ये, ये, यह या ये, इन दोनों की ही English क्या है? इट, इट। और जहां दोस्तों ये देखिए, where no subject is provided, जहां आपको कोई भी सब्जेक्ट ना दिया गया हो, समझ आओ। पहला क्या है? जहां आपको सब्जेक्ट नहीं दिया है। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल दस बज गए हैं, हवा चल रही है, बारिश हो रही है, क्या आपको इनमें कोई सब्जेक्ट दिखाई दे रहा है? है कोई सब्जेक्ट? नहीं है। लेकिन आप इस्तेमाल किन चीजों के लिए कर रहे हैं? क्या वो लिविंग है? नहीं। क्या वो नॉन लिविंग है? नहीं। लेकिन आपके पास है इट, इट। तो यह के लिए, ये के लिए जहां आपको उसके लिंग का पता ना हो, जेंडर का पता ना हो, आप यूज करेंगे इट। और है, है की English क्या है? आर। है की English क्या है? है की English इज।
है की English इज, है की English आर होगी जो एक से ज्यादा होंगे, क्योंकि इट है तो इट के साथ हम क्या यूज करेंगे, है यानी कि इज। तो मुझसे भी जल्दी जल्दी में कई बार मिस्टेक हो जाती है ना, है ना, इतना तो चलता है। स्ट्रक्चर, ये मेरी गलती नहीं है। अब ये जो है ना, ये मेरी गलती नहीं है, किया किसी और ने है, देखा मैंने अभी है। चलिए, तो ये मेरी गलती नहीं है, इट इज, ये और है, इट इज, तो यह या ये डैश है, इसका कॉम्बिनेशन क्या बनेगा, इट इज डैश। तो ये मेरी गलती नहीं है, इट इज नॉट यानी कि नहीं, मेरी गलती यानी कि माय मिस्टेक। तो ये मेरी गलती नहीं है, it is not my mistake, ठीक है। या आप क्या कह सकते हैं, इट्स नॉट माय फॉल्ट। क्या कह सकते हैं, it is not my fault, ठीक है। इसकी जगह आप क्या बोल सकते हैं, माय फॉल्ट, ठीक है। चलिए अब आपकी बारी आ गई है, अब आप करेंगे। ये अच्छी योजना है, बताओ इसकी English क्या होगी, जल्दी से ट्रांसलेट करो। ये अच्छी योजना है, बताओ जल्दी से। ये अच्छी योजना, योजना की English क्या होती है दोस्तों, पता होगा ना सबको, जल्दी बताओ। बहुत बढ़िया, ये अच्छी योजना है, बताओ बताओ। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। ये अच्छी योजना है, ये यानी कि इट है यानी कि इज, और अच्छी योजना यानी कि it is a good plan. कोई योजना बनाते हो ना, कोई आप तिड़कम भिड़ाते हो कि अरे ये काम करते हैं, ये योजना बड़ी अच्छी, ये प्लान बड़ा अच्छा है, तो क्या है, it is a good plan. अब टाइम कैसे बताओगे? टाइम बताने के लिए हमेशा इट का इस्तेमाल करो। मौसम का हाल बताने के लिए हमेशा इट का इस्तेमाल करो। एग्जाम्पल देखते हैं, चार बज गए हैं, चार बज गए हैं, कोई सब्जेक्ट नहीं दिया गया, लेकिन हमारे पास सब्जेक्ट है इट, क्योंकि मैंने क्या कहा, जहां कोई सब्जेक्ट ना दिया गया हो, ठीक है, तो चार बज गए हैं, इट इज, ये कॉम्बिनेशन जो ये वाला है, ये कॉम्बिनेशन आप याद करेंगे, इसको इस्तेमाल करेंगे टाइम बताने के लिए आज के बाद। तो चार बज गए हैं, इट इज क्या, चार यानी कि फोर ओ क्लॉक। अगर कोई कहे शाम के चार बज गए हैं, फिर आप क्या करोगे? कोई कहे शाम के चार बज गए हैं, फिर आप क्या बोलोगे? इट इज इट इज शाम के चार बज गए हैं फोर पीएम ठीक है? और कोई कहे कि सुबह के चार बज गए हैं भाई, तब आप क्या कहोगे? It is four A M four A M अब आप सब मुझे बताइए, नौ बज गए हैं। नौ बज गए, नौ बजे ही तो मेरी क्लास होती है है ना? लेकिन आपको यहाँ पे मॉर्निंग इवनिंग नहीं बताया तो आप क्या लिखेंगे? नौ बज गए हैं, जल्दी बताओ इसका क्या बनेगा, जल्दी बताइए। वेरी गुड, जबरदस्त। अंशिका, रविंद्रा, प्रवीण, लक्ष्मी, अजय, फिरोज खान, आदित्य, मधुमिता, मंगेश, गोविंद मिश्रा, प्रीति सुयाल, गौजी, आराध्य, मंजू जाट, सुमेर सिंह, लता प्रिया, प्रीति, सबके नाम मेरे को बड़े अच्छे लग रहे हैं यहाँ पे लेने, जल्दी से मजा आ रहा है। तो नौ बज गए हैं, English में आप बताएंगे it is, it is nine o'clock. और मैंने आपको कहा अगर कोई कहे कि सुबह के नौ बज गए हैं, it is nine A M, रात के नौ बज गए हैं, it is nine P M. ऐसे आज के बाद आप लोग अपना टाइम बताएंगे। क्लियर है? बहुत बढ़िया। अब हम क्या करते हैं, अब हम आ जाते हैं एक्सरसाइज पे। जल्दी से सॉल्व कीजिए। अब आपको English आ गई, अब हम करने वाले हैं जबरदस्त ट्रांसलेशन। हम क्या करने वाले हैं? ट्रांसलेशन भाई। और इससे सिंपल वर्ड मीनिंग, इससे सिंपल डेली यूज के सेंटेंसेस हो ही नहीं सकते। तो जल्दी से आप बताएंगे और जिसके टेन आउट ऑफ टेन आएंगे उसका मैं नाम जरूर बोलूंगा यहां पे। तो बताओ जल्दी से ट्रांसलेशन करके, ट्रांसलेशन कर दो भाई। सबसे पहले वह मजबूर है। दोस्तों मैं आप लोगों को English के साथ साथ आपकी वोकैब भी इंप्रूव करवा के मानूंगा, ठीक है, क्योंकि बिना वोकैबुलरी के आप English नहीं बोल सकते। तो मजबूर की English क्या होती है, जल्दी से। ओके सॉरी सॉरी, कोशिश तो करो ना। मजबूर की English क्या होती है? शादीशुदा जितने भी हस्बैंड हैं उनसे पूछ के देखो, तो हस्बैंड को क्या बोलते हैं? मजबूर, है ना। ही इज अ हस्बैंड, वह एक मजबूर आदमी है। <laughs> जोक्स अपार्ट, कोई फीमेल है वो गुस्सा मत होना, माताएं बहनें माफ कीजिएगा। बताइए जल्दी से, वह मजबूर है। मैं बताता हूं, वह यानी कि ही है कि English इज। अब तक समझ आ गया आपको? ही के साथ क्या आएगा? इज। आज हम कर रहे हैं प्रेजेंट में, आने वाली क्लासेस में हम पास्ट में भी करेंगे, हम फ्यूचर में भी करेंगे, तो सारे कॉम्बिनेशन आपको याद हो जाएंगे टिप्स पे। तो ही इज, हेल्पलेस, हेल्पलेस यानी कि मजबूर, जो कुछ कर नहीं सकता, है ना, मजबूर इंसान जो होगा उसकी English होगी हेल्पलेस। और सारे हस्बैंड क्या है मेरी तरह, सही सही पकड़े हैं। चलिए अब नेक्स्ट, ये मेरी दिक्कत नहीं है। आप कई बार बोलते हो ना दिन में, भाई ये मेरी दिक्कत नहीं है, ठीक है, मेरा इससे कोई लेना देना नहीं है। तो आप बताओ इसकी English क्या बनेगी जल्दी से। और ये मैंने आपको अभी कॉम्बिनेशन में करवाया है सारा, जल्दी बताइएगा, जल्दी जल्दी। हाँ Ravindra creation, you are also correct. Compelled भी होता है, जिसको मजबूर किया जाता है, compelled is also a right word. Very good. Chahat, Neeraj, Mohammad Saeed, Afzal Beg, dream big, नाम लेने का बड़ा मन कर रहा है मेरा आज, ठीक है। पूजा यादव, संगीता यादव, देखो ही नहीं आएगा, ये, ये का मैंने क्या बताया था, ये या यह, उसकी English होगी इट। जहां आपको लिंग का ना पता हो, जेंट्स या आ, जो लेडीज हैं उनमें आपको नहीं पता ये कौन से जेंडर का है, तो आप इट लगा दो। तो दिक्कत जो होती है वो ना मेल होती है ना फीमेल होती है, ठीक है। तो ये मेरी दिक्कत नहीं है, इट इज है कि English इज, तो इट इज नहीं है यानी कि नॉट। क्या नहीं है भाई? मेरी दिक्कत यानी कि माय प्रॉब्लम, माय प्रॉब्लम। ठीक है दोस्तों, अब बात बताओ, मैं परेशान हूं, मैं परेशान हूं, बताओ जल्दी से क्या बनेगी इसकी English, बताओ बताओ। इट, जल्दी, परेशान की English क्या होती है सोच के देखो। एक वर्ड है बड़ा प्यारा सा, चिंतित कह लो, परेशान कह लो, एक प्यारा सा वर्ड है, ठीक है। तो आपकी वोकेबलरी भी इंप्रूव होगी साथ साथ, ये याद रखो आप सब। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत सही शिखा, मिस संधू, बहुत सही। अरे बहुत बढ़िया भैया, हजार क्या दो हजार भी करेंगे, आप सबका प्यार ऐसे ही बना रहा तो। तो देखिए दोस्तों, परेशान, इसमें English को थोड़ा सा समझना पड़ेगा। सिंपल आप क्या कह सकते हो, मैं यानी कि आई हूं, हूं कि सबसे पहले क्या बताया था, I am. आप क्या हो, मैं हूं भाई, मैं परेशान हूं, है ना, I am worried. Worried, क्योंकि वरी क्या होती है, कहते हैं ना परेशान मत हो, डू नॉट वरी। तो ये जो वरी होती है इसको हम परेशानी बोलते हैं, ठीक है। तो आप कह सकते हो कि मैं परेशान हूं, I am worried, ठीक है। और शुद्ध हिंदी बताऊं, अगर आप कहते हो मैं व्यथित हूं, यानी कि आप किसी बात से उलझन में हैं, आप कह सकते हैं I am upset. क्या कह सकते हैं? I am upset. या आपका दिमागी संतुलन ठीक नहीं है, आप कह सकते हो I am disturbed, I am disturb. तो तीनों सही है, आप टेंशन ना लो, आप सही हो, ठीक है। लेकिन सबसे जो बेस्ट नियरेस्ट मीनिंग है वो है I am worried. अब आप बताओ, आप अच्छे इंसान हैं, आप अच्छे इंसान हैं, ठीक है। जल्दी से बनाइए क्या बनेगा। एंशियस, एंशियस होगा चिंतित, चिंतित। एंशियस होता है मैं चिंतित हूं, एंजाइटी होती है ना जिनको, उसी से बना है एंशियस वर्ड। आप अच्छे इंसान हैं, you are a, आप यानी कि यू, हैं यानी कि आर, और अच्छे इंसान यानी कि you are a nice person, you are a nice person. समझ आ गया कि आप अच्छे इंसान हैं, you are a nice person. Clear है दोस्तों, क्लियर है? चलिए नेक्स्ट, वे छत पर हैं। हो, बच्चे छत पे चले जाते हैं ना बारिश होते ही, तो वे छत पर हैं। बताओ इसकी English क्या बनेगी जल्दी से। वे छत पर हैं। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। They are, कोशिश करो बनाओ जल्दी से। They are, बहुत अच्छा। चलिए, वे यानी कि दे, हैं यानी कि देखो यहां भी हैं है, यहां भी हैं है, तो दोनों का मतलब क्या है? They are कहां है? On the roof. They are on the roof. दोस्तों छत जो है वो दो तरह की होती है, ठीक है। एक ये छत जो मुझे यहां से दिखाई दे रही है, है ना, एक वो छत जो इसके ऊपर है जिस पर हम खड़े हो सकते हैं। तो जिस छत पर हम खड़े हो सकते हैं वो छत होती है, ऑन आएगा उसके लिए रूफ, वो छत को बोला जाता है रूफ। लेकिन इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है सीलिंग। क्या बोला जाता है? इस छत को बोला जाता है सीलिंग। तभी आपने सुना होगा ये जो पंखा लगता है ना ऊपर, ये घूमने वाला, तो इसको क्या बोलते हैं? Ceiling fan. क्या बोलते हैं? Ceiling fan. तो जो छत के ऊपर है वो हो गई रूफ, और ये जो यहां से दिख रही है हमारे सर पर जो छत है ये हो गई सीलिंग। क्या हो गई? सीलिंग। चलिए, तो मैं कह रहा हूं वोकैबुलरी बढ़ती जाएगी। सिक्स्थ है, हम अच्छे दोस्त हैं। आप और मैं क्या हैं? हम अच्छे दोस्त हैं। तो हम सब अच्छे दोस्त ही तो हैं। बताइए इसकी English क्या होगी?
बताओ बताओ जल्दी से। बहुत बढ़िया, शाबाश। हम यानी कि वी, दोस्त हैं, हैं की English क्या होगी? वही सेम रहेगी। देखो आप ये चीजें नोट करो, इसीलिए मैंने आप लोगों को कॉम्बिनेशन बताए हैं कि हम अच्छे दोस्त हैं, वी आर अच्छे दोस्त यानी कि good friends, we are good friends. और ये मेरी कुर्सी है, अगर कोई मेरी कुर्सी को लेके भागेगा तो मैं उसको क्या बोलूंगा? मैं यही कहूंगा भाई ये कुर्सी मेरी है। अब आप ध्यान से सोचिएगा, कुर्सी के लिए क्या लगेगा? ही लगेगा, शी लगेगा या इट लगेगा? तो जो भी आपको समझ ना आए कि मेल है फीमेल है, उसके लिए मैंने क्या बताया था? इट लगा दो। तो जल्दी से बनाओ, ये मेरी कुर्सी है, क्या बनेगा इसका? Very good, it is, it और है की English होती है इज, तो इट इज किसकी? मेरी, यानी कि it is my chair. Clear है? अब ये बोलना नहीं किसी को, फिर भी आप मेरे दुश्मन हो, आप मेरे दुश्मन हो, इसकी English बनाओ जल्दी से, क्या बनेगी? आप मेरे दुश्मन हो। देखो आपकी English होती है यू, हो, इसका मैंने क्या बताया था? आर, यू आर मेरे दुश्मन यानी कि माय दुश्मन की English क्या होगी पता है ना सबको? Very good, you are my enemy. इसको इनेमी नहीं बोलते, enemy, you are my enemy. Pronunciation पे भी प्रैक्टिस करो थोड़ी। तुम अजनबी हो, तुम अजनबी हो। आप सब तो मेरे लिए अजनबी नहीं है, आप सब मेरे दोस्त हैं जिनके सपोर्ट से मैं कुछ हूं। तो बताओ अजनबी की English क्या होगी? पता ही होगा वैसे तो सबको। तुम अजनबी हो, क्या बनेगा? ट्रांसलेट करो जल्दी से। बहुत बढ़िया, शाबाश। तुम यानी कि यू, तुम यानी कि यू, हो यानी कि देखो यहां पे भी हो है, मीनिंग सेम रहेगा जो मैंने कॉम्बिनेशन बताया है। यू आर क्या हो? अजनबी, यानी कि you are a stranger, you are a stranger, अजनबी हो भाई, यू आर अ स्ट्रेंजर। तो अजनबियों को क्या बोलेंगे English में? स्ट्रेंजर, ठीक है। और अजनबी लोगों से दूर रहा करो, स्टे अवे फ्रॉम स्ट्रेंजर्स, अजनबियों से दूर रहो। लास्ट है, मैं कुंवारा हूं, मैं कुंवारा हूं, हालांकि मैं नहीं हूं, आप कह सकते हो। इसकी English बताओ, मैं कुंवारा हूं, जल्दी बताइए क्या बनेगी English, बताइए बताइए दोस्तों।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। मैं यानी कि आए, हूँ यानी कि एम, और कुंवारा यानी कि बैचलर, बैचलर। और यहाँ से मुझे एक बात और आ, समझ आ रही है, अगर मैं आप लोगों को कहता हूँ कि जो लड़का कुंवारा है उसके लिए तो क्या आ जाएगा बैचलर, और लड़की कुंवारी है उसके लिए क्या आ जाएगा, मैं यहीं पे लिख देता हूँ, अगर लड़की है तो स्पिंस्टर, क्या आ जाएगा स्पिंस्टर। तो ये भी याद रखने वाली बात है। और अगर आप कुंवारे हैं तो आप दो चीजें और भी कह सकते हैं, या तो आप कह सकते हैं I am unmarried, कि भाई मैं शादीशुदा नहीं हूँ, या आप कह सकते हैं कि मैं अकेला हूँ, I am single, यानी आप किसी के साथ दोस्ती में, फ्रेंडशिप में आप बंधे हुए नहीं हैं, ठीक है। तो I am single, जिसकी कोई गर्लफ्रेंड नहीं हो, शादी भी नहीं हुई हो, समझ आया। और जो शादीशुदा नहीं है I am unmarried, या आप कह सकते हो मैं कुंवारा हूँ, I am a bachelor, और लड़की है तो I am a spinster. समझ आ गया? Very good. और बताइए भैया, मुझे ये बताओ दस में से दस किसके आए? टेन आउट ऑफ टेन किसके आए हैं? जल्दी से बताइएगा एक बार, मजा आएगा सुनने में, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, ये तो आपने कर ही दिया होगा। Please thanks for watching, please like and share. लेकिन अभी जाइएगा मत, आपके लिए एक सरप्राइज है। Surprise in the sense information है जो मैं आप सबके साथ शेयर करना चाहता हूँ। सबसे पहले तो इंस्टाग्राम पे, ये इंस्टाग्राम का पेज है भाई मेरा, ठीक है। इंस्टाग्राम पे मेरे साथ जुड़ जाओ, है ना, बहुत कम लोग जुड़े हुए हैं यहाँ से। ये मेरी इंस्टा की ये आईडी है, ठीक है, ये मेरा फोटो है, तो खींच मेरा फोटो, English lovers नंबर वन। तो जल्दी से इस पर भी जुड़ जाइएगा आप सभी। ये मेरा इंस्टाग्राम का हैंडल है। और आज जो मैंने क्लास की है उसकी PDF चाहिए सबको, तो देखो दोस्तों, आप सीधा क्या करो, आप टेलीग्राम पर जाओ। यहाँ पर खुलेगा टेलीग्राम, मुश्किल लग रहा है वैसे मेरे को, टेलीग्राम खुल जाएगा, टेलीग्राम वेब खुलेगा क्या? देखते हैं खुलता है नहीं खुलता, मेरे को इतना पता नहीं है। हाँ ये वही आ जाएगा, तो चलो कोई बात नहीं।
दोस्तों, मेरा जो Telegram Channel है उसका मैं नाम यहीं पे लिख देता हूं, ठीक है, जिसपे आपको आज की क्लास की PDF मिलने वाली है टेलीग्राम पे, ठीक है। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, उसका नाम है English Lovers, English Lovers Telegram पर। उस पर मेरे 58K यानी कि 58,000 सब्सक्राइबर हैं और वहीं पे आपको ये फोटो लगी मिलेगी सेम, और आप इसको ज्वाइन करेंगे तो आज की क्लास की PDF आपको वहां मिल जाएगी। एक और बात, ये मेरी वेबसाइट है, ठीक है, और यहां पर अगर कोई भी, अगर कोई भी PDF चाहता है कंप्लीट कोर्स के साथ तो वो आप लोगों को यहां मेरी वेबसाइट जो है English Lovers डॉट इन, इसकी जो PDF है ये सुपर 30 बैच, यहां पे क्लिक करेंगे तो देखो क्या मिलता है आपको, पूरी PDF मिलेंगी, पूरी PDF ध्यान से देखिएगा, पूरा कोर्स के साथ, पूरा कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट, ये पूरा कोर्स मिलेगा सुपर 30 बैच के नाम से, और इसके आगे PDF भी आप डाउनलोड कर सकते हो, यानी कंप्लीट कोर्स की PDF हैं आपके पास। देखो पूरा कितना, ये देखिए क्लास नंबर 29, क्लास नंबर 30। तो जैसे ही आप इसको क्लिक करेंगे मेरी यूट्यूब की वीडियो ओपन हो जाएगी, और फिर आप इसको क्लिक करेंगे तो PDF डाउनलोड हो जाएगा जहां भी आप मर्जी करना चाहो, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों आप सबसे एक गुजारिश है कि ये मेरी ओरिजिनल एप्लीकेशन है। बहुत से स्टूडेंट्स ने मुझसे पूछा कि सर आपका कोई ऑनलाइन बैच है क्या, सर आप ऑनलाइन भी पढ़ाते हो क्या, आपकी कोई एप्लीकेशन है क्या। तो ध्यान से देखिएगा दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये मेरी एप्लीकेशन है, यही आपको मेरा फोटो मिलेगा वहां पर भी, लेकिन ये चीज आप ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा वन फोर पॉइंट नाइन स्टार्स अगर किसी को मिले हुए हैं तो शायद मैंने पूरी मेहनत से, शिद्दत से जो भी मेरी एप्लीकेशन पे बच्चे आते हैं उनको सिखाया होगा। तो यहां पे मेरा एक कोर्स है, फिलहाल एक कोर्स है मेरा जो कि है zero level to hero level, ठीक है दोस्तों। और इस कोर्स में क्या है, ये कोर्स है अभी ट्रिपल नाइन रुपीज का, और ये है पूरा एक साल के लिए वैलिड, पूरा एक साल की वैलिडिटी है, जिसमें आपको क्या मिल रहा है, PDF तो पता नहीं कितने मिल रहे हैं, उसका तो मैं बोलना ही नहीं चाहता। 6000 आपको डेली यूज के सेंटेंसेस मिल रहे हैं, 500 वर्ब मिल रही है फर्स्ट सेकंड थर्ड फॉर्म वाली, अ, 200, और 500 आपको वर्ड मीनिंग मिल रहे हैं, ठीक है, और वर्ब मिल रही है आपको 100 सेकंड थर्ड मीनिंग के साथ और सभी एग्जाम्पल के साथ। तो वो तो PDF है ही अलग, एक साल की वैलिडिटी है। और जो भी live classes हैं live classes पूरे एक साल जो चलेंगी वो इस कोर्स में बिल्कुल फ्री मिलेंगी। यानी कि मेरी एप्लीकेशन पे जो भी लाइव बैच चल रहा है वो इस कोर्स में कंप्लीट फ्री ऑफ कॉस्ट आपको एक्सेस उसका मिलेगा। और इसमें क्या है, अभी फिलहाल 85 रिकॉर्डेड वीडियोस ऑलरेडी हैं, रिकॉर्डेड क्लासेस। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद है आप सबको ये कोर्स जरूर पसंद आएगा। तो एक बार जरूर जाकर देखिएगा मेरी एप्लीकेशन English Lovers. और अगर किसी को PDF चाहिए 5000 डेली यूज सेंटेंसेस का, ठीक है, किसी को अगर ये भी और बता देता हूं, अगर किसी को PDF चाहिए, PDF तो मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर जाइएगा। ठीक है, Telegram Channel मेरा जिसका नाम क्या है, मैंने अभी बताया, English Lovers. ठीक है, 58 के फॉलोअर्स हैं उस पर, देख लीजिएगा। तो PDF जो है एक मैंने 99 रुपीज में रखी है, जो कि है 5000 डेली यूज सेंटेंसेस। ठीक है, डेली यूज सेंटेंसेस की। और एक 49 की है जिसमें आपको 500 वर्ड मीनिंग, ठीक है, वो भी एग्जाम्पल के साथ, यानी 500 सेंटेंस और मिल गए आपको। और एक है मेरी 49 का ही है वो भी, उसमें आपको मिल रहे हैं 1000 most common, most common English words. तो अगर आप अपनी वोकैब इंप्रूव करना चाहते हैं या आपको English बोलते हुए वर्ड्स नहीं मिलते, तो ये सारी जानकारी मुझे लगता है आप लोगों के लिए बहुत बेनिफिशियल है। ठीक है, और ये सारी PDF जो हैं ये zero level to hero level में ऑलरेडी गिवन है, फ्री ऑफ कॉस्ट। वो ट्रिपल नाइन में ही सब आ जाएगा। ठीक है, तो अब आपके ऊपर है आप कहाँ मुझे जाते हैं, पे कैसे करेंगे। अरे Google play store पे जाओ और ये Google play store पे जाओ और English Lovers ऐप को डाउनलोड कर लो, और क्या चाहिए आपको। ओके दोस्तों, देखिए अब नंबर भी इतना शुभ आ गया है और आप सबके प्यार के लिए। अच्छा, आप पूछ रहे हैं कि बुक, दोस्तों अगले महीने यानी 15-20 दिन के अंदर अंदर मेरी बुक लॉन्च होने वाली है, तो वो मैं आप सबके साथ शेयर करूंगा, यूट्यूब पे ही लॉन्च करूंगा। और उम्मीद है आप सबको मेरी वो नई किताब जो है कंप्लीट spoken english course की वो पसंद आएगी जबरदस्त रूप से। तो दोस्तों आप सबके प्यार का बहुत बहुत शुक्रिया। मिलता हूं आप सबसे अगली वीडियो में। इस वीडियो का जो PDF है वो टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है, या आप सर्च भी कर सकते हैं English Lovers के नाम से, ऐसा फोटो टेलीग्राम का भी वही है। ओके, तो मिलते हैं आप सबसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you all, take care, love you all once again, bye bye, keep learning.